हेलो बच्चो स्वागत है आप सभी का एसम इंगलिस क्लासेस पर दोस्तो जितने भी यूपी बोड के क्लास 10th के स्टुडेंट्स हैं उनके लिए हमने इंगलिस के स्लेबस को बहुत ही अच्छे से डिजाइन कर लिया है जिसकी पहली वीडियो में हमने लैंचो के क्यरक्टर सकेच को काफी आच्छे से डिसकस किया था आज इस वीडियो में हम एक और लॉंग एंसर को करने वाले हैं जो की आपका फॉर मार्क्स का होगा यहां पर आप देख सकते हैं फॉर मांक्स यह लॉंग उन्सर होगा आपको कुछ नहीं करना है जो मैं बता रहा हूँ आपको इसी तरीके से इसी pattern में आपको लिख्याना है और आपके चार नम्मर यहां से पक्के हो जाते हैं तो चलिए friends शुरू करते हैं आज की वीडियो को देखिए आज का जो long answer है हमारा वो होगा The Enchanted Pool एक chapter है वहां से इस long answer को आज हम discuss कर रही है तो देखिए question आपसे पूछा जा सकता है यहां पर question लिखा है Give a character sketch of Yudhishtar Yudhishtar का character sketch काफी important है और कापी बार यह repeat भी हुआ है तो यह आप मान के चलिए कि आपका यह question 100% आने ही वाला है देखिए अब आपको answer में क्या लिखना है answer में आप सबसे पहले एक introduction की एक heading बनाईए और उसमें आप लिखिए Yudhishtar is the main character of the story The Enchanted Pool तो Yudhishtar जो है एक main character है इस story के और इस story का नाम आपको लिख दिना है The Enchanted Pool ठीक है I hope कि यह पहली headline आपको समझ में आगी होगी पहली heading यह आपको समझ में आगी होगी बढ़ते हैं आगे अब दिखिए यहापर हम बात करते हैं second heading की तो second heading आपको लिखना है eldest brother आपको पता है सबी भाईयों में सबसे बड़े थे Yudhishtar तो eldest brother की नाम से भी वो जाने जाते है Yudhishtar was the eldest among all the five brothers Yudhishtar जो थे सबसे बड़े भाई थे among all the five brothers सबी पाँचो भाईयों में who had been living in exile exile का मतलता है वनवास जो भी पाँचो भाई वनवास पर थे जो भी पाँचो भाई वनवास पर रह रहे थे ठीक है तो उन में सबसे बड़े जो भाई थे वो Yudhishtar ही थे आगे third heading की बात कर लेते हैं आगे आपको third heading बनानी है और आपको black pen से लिख देना है a loving brother तो a loving brother माँ आप क्या लग सकते है Yudhishtar loved all his brothers unconditionally Yudhishtar loved all his brothers unconditionally युदिश्टर जो थे अपने सभी भाईयों से unconditionally प्यार करते थे कोई प्यून का स्वार्त नहीं था बेश्वार्त निस्वार्त वो अपने भाईयों से प्यार करते थे he cried loudly वह जोड़ जोड़ से रोने लगे when he saw them lying dead जब उन्होंने यानि की जब Yudhishtar ने उनको lying यानकी पड़े हुए dead मृत पड़े हुए देखकर यानकी वो उनको रोने लगे he could not bear bear का मतलब है यहापर bear का मतलब है यहापर सेहन करना he could not bear वो सेहन नहीं कर सके दियर सेपरेशन यानकी जब वो मर गए थे तो सेपरेशन का मतलब है बिछड़ना सेपरेट जब हम हो जाते हैं तो किसी से मतलब बिछड़ जाते हैं तो सेपरेट का नवन बनाए सेपरेशन तो यानकी उनका बिछड़ना उनसे बरदास नहीं हो पाया वो सेहन नहीं कर सके आगे चलते हैं फ्रेंड्स आगे देखते हैं क्या लखा है देखे चौती हेडिंग आप लिख सकते हैं करेंड ब्रेवेड इंटेलिजट्र अपको पता ह inclist बाहुत बहुत बहुत व्यक्ति थे ही वन सों intelligent so का मतलब है इतना he was so intelligent वह इतने भादुर थे that that का मतलब है आपर की he was so intelligent वह इतने भादुर थे that की he answered all the questions कि उसने सभी questions का जवाब दे दिया asked by यक्ष जो की यक्ष के द्वारा पूछे गए थे और answer वन दिया था satisfactorily satisfactorily संतोस जनक यानि की यक्ष को पूरी संतोस्टी मिल गई थी युदिश्टर के answer से चलिए एक और heading यहापर हम discuss कर लेते हैं देखिए heading नमर यहापर पांच में आप लेख सकते हैं lover of justice lover of justice यानि की नियाय के प्रिय बहुत ही ज्यादा नियाय उनको पसंद था किसी के भी किलाव वह बेदवाब नहीं करते थे वह सब को समान मानते थे तो इसमें आप लेख सकता है कि युदिश्टर was a great lover of justice युदिश्टर जो थे वह बहुत ही ज्यादा great lover थे बहुत ज्यादा बड़े बहुत ज्यादा lover थे किसके justice के नियाय उनको बहुत ज्यादा पसंद था नियाय के बहुत ज्यादा वह प्रिय थे he chose choose की second form यहापर हमें यूज की है he chose nakula to be revived इसलिए क्या कि उन्होंने नकूला को चुना to be revived जिंदा किये जाने के लिए so that so that कमलोता ताकी ताकी the skills of justice might be equal ताकी जो नियाय है वो सभी भाईयों के बीच बरावर हो सके इसलिए उन्होंने नकूला को चुना जिंदा किये जाने के लिए आई होप कि यहां तक आपको यह पूरा लॉग अंसर समझ में आ गया होगा अगर आप इतना लख्याते तो आपके फूर मार्क्स बिलकुल कंप्लीट आपको फूर मार्क्स मिलेंगे कहीं से भी यह कटने वाले नहीं है अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आई हो तो आप में हमारी वीडियो को लाइक कीजिए शेर कीजिए और अगर आपको और जदस जदस वीडियो इसी प्रकार कीचिए तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राब कीजिए ओके फ्रेंड्स मिलेंगे अगली वीडियो में तिल दें टेक क्यार बाइ एंड जैहिंद